अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूवर्स, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है parathyroid hormone test और आज की वीडियो में भी कुछ अहम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, तो वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic parathyroid hormone test. Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि parathyroid hormone है क्या। Parathyroid hormone को पैराथायरिन भी कहा जाता है, parathyroid hormone को पैरत हार्मोन भी कहा जाता है और ये parathyroid hormone बनता है parathyroid glands में और वहाँ से ये रिलीज़ भी होता है। अभी हम बात करेंगे कि ये parathyroid hormone हमारे जिस्म में क्या काम करता है। तो सबसे पहले ये विटामिन डी को फ़आल हालत में तब्दील करता है ताकि वो जिस्म में अपना काम ठीक से कर सके। इसके अलावा ये हमारे गुर्दों को इस काबिल बनाता है कि वहाँ से कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन हो सके। इसके अलावा हमारे जिस्म में कैल्शियम और फास्फोरस के लेवल को भी ये parathyroid hormone मुतवाज़ी रखता है, बैलेंस रखता है। हमारे पेशाब में ज़्यादा कैल्शियम ज़ाया ना हो तो parathyroid hormone इस चीज़ को भी कंट्रोल करता है। हमारी आंतों को इस काबिल बनाता है कि वहाँ पर कैल्शियम की ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा कैल्शियम जज़ब हो सके और खून को मिल सके। और इसके अलावा जब भी हमारे खून में कैल्शियम का लेवल कम होता है, जिसे हाइपोकैल्सीमिया कहते हैं, तो parathyroid hormone जो बोन्स में मौजूद कैल्शियम का ज़ख़ीरा होता है तो वहाँ से कैल्शियम को निकालना शुरू करता है। वो कैल्शियम खून में जाता है और कैल्शियम का जो लेवल है तो वो मुतवाज़ी हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि parathyroid hormone की तशख़ीसी अहमियत क्या है। तो इस टेस्ट की मदद से हमें पता लग सकता है कि जिस्म में कैल्शियम का लेवल कम या ज़्यादा तो नहीं हो गया। इसके अलावा हमें इस टेस्ट की मदद से ये भी पता चल सकता है कि कहीं हाइपर पैराथायराइडिज्म या हाइपोपैराथायराइडिज्म तो जिस्म में मौजूद नहीं है। अभी हम बात करेंगे कि नॉर्मल वैल्यू या नॉर्मल लेवल इसका क्या होता है खून में parathyroid hormone का। तो इसका नॉर्मल लेवल खून में होता है 10 से लेकर 60 पिकोग्राम पर मिलीलीटर। अभी हम बात करेंगे कि parathyroid hormone के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है। तो 3 से 5 एम एल का खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में, जेल ट्यूब में, सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम को निकाला जाता है और फिर एडवांस मशीनरी पर टेस्ट को रन किया जाता है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल हालतें हैं जिसमें parathyroid hormone का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर कहीं parathyroid gland में ट्यूमर मौजूद हो या अगर हमारे खून में कैल्शियम का लेवल कम हो जाए या अगर जिस्म में ओवेरियन या लंग कैंसर हो, हाइपर पैराथायराइडिज्म में, विटामिन डी की कमी में, क्रॉनिक रीनल फेल्योर में, रिकेट्स में, या अगर हमारे जिस्म में कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन ठीक तरह से नहीं होती और उसकी कमी वाक़ होती है, तो इन हालतों में parathyroid hormone का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी हालतें हैं जिसमें parathyroid hormone का लेवल खून में कम हो जाता है। तो वो हालतें हैं अगर जिस्म में ऑटो इम्यून डिजीज़ हो, अगर जिस्म में खून में मैग्नीशियम का लेवल कम हो, मल्टीपल माइलोमा में, कैल्शियम का लेवल अगर खून में बढ़ जाए, हाइपोपैराथायराइडिज्म में, या अगर parathyroid gland को सर्जरी की वजह से रिमूव कर दिया जाए, जिस्म से हटा दिया जाए, या जब किसी मरीज़ का शुआओं की मदद से कैंसर का इलाज हो रहा होता है तो ऐसी हालतों में जो parathyroid hormone है तो इसका लेवल खून में कम हो जाता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।